नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे और जानेंगे आपके उस सवाल का जवाब जो आपने कमेंट के द्वारा हमसे पूछा था। आपने इसे यहाँ पे मेरा कहने का मतलब है, हमारे एक व्यूअर ने हमसे कमेंट के माध्यम से पूछा कि वैरीकोसील के पेशेंट क्या संभव, क्या सेक्स कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं आती या वो नहीं कर सकते हैं। तो चलिए समझते हैं सबसे पहले इस प्रॉब्लम को कि क्या वो कर सकते हैं सेक्स या नहीं, संभोग कर सकते हैं या नहीं। देखिए, जब भी किसी भी पेशेंट को वैरीकोसील की समस्या आती है तो उसे अगर हम दिक्कत की बात करें तो दिक्कत क्या देखने को मिल रही है कि उसके टेस्टिकल्स में उसे पेन महसूस हो रहा है। कभी नॉर्मल, कभी शार्प पेन, मतलब कभी बहुत ज़्यादा पेन होता है, कभी हल्का फुल्का पेन होता है। उससे बहुत हैवीनेस वहाँ पे फील होती है, साइज़ बढ़ जाता है क्योंकि वॉल्स का साइज़ बढ़ जाता है। इन दिक्कतों के साथ अगर हम बात कर रहे हैं संभोग करने की, सेक्स करने की, तो यहाँ पर उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होती है। एक वैरीकोसील का पेशेंट अपनी ज़िंदगी में नॉर्मल तरीके से वो सारी चीज़ें कर सकता है जो बाकी करते हैं, सिवाय उन चीज़ों के जिससे आपके टेस्टिकल्स और आपके वॉल्स और आपकी वेन्स के ऊपर प्रेशर पड़ता है, जैसे running, jogging, exercising, heavy weight उठाना, इन सब चीज़ों को अवॉइड करना है। लेकिन जब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे संभोग करने की, सेक्स करने की, तो उसमें कोई प्रॉब्लम एज सच देखने को नहीं मिलती है। लेकिन कुछ पेशेंट्स को एक समस्या का सामना करना पड़ता है जिससे वो बहुत डीमोरलाइज हो जाते हैं, और वो होता है आपका वैरीकोसील के साथ Azoospermia. अब Azoospermia की प्रॉब्लम से वैरीकोसील का क्या लेना देना, इसको आप थोड़ा सा समझने की कोशिश करें। जब भी किसी को वैरीकोसील होता है तो होता क्या है, हमारे जो वॉल्स होते हैं वो काम करना प्रॉपर तरीके से बंद कर देते हैं, जिसकी वजह से जो ब्लड फ्लो था हमारे टेस्टिकल्स के द्वारा, जिससे वहाँ का टेम्परेचर मेंटेन रहता है, वो नहीं रह पाता, यानी ब्लड का फ्लो प्रॉपर नहीं हो पाता। जो हम, अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस देखी हैं तो मैंने उसमें समझाया हुआ है कि वैरीकोसील की समस्या में एक हमारी बॉडी का साफ खून होता है जिसको हम बोलते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड, जो हमारे शरीर में ऑक्सीजन के साथ जाता है अंदर। दूसरा होता है बैड ब्लड, यानी वो उस ब्लड में से जब ऑक्सीजन यूज़ कर लेते हैं हमारी बॉडी के ऑर्गन्स तो वो वापस ऊपर जाता है। तो वो जो ऊपर जाने का प्रोसेस है, जब वो ठीक से नहीं हो पाता तो ब्लड प्रॉपर तरीके से ऊपर नहीं जा पा रहा होता, वो नीचे की तरफ ही रह रहा होता है क्योंकि वॉल्स अपना काम करना बंद कर देते हैं। इसके और अधिक एक्सप्लेनेशन अगर आप देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं वैरीकोसील की समस्या को, तो आप डिस्क्रिप्शन में उसका मैं लिंक दे दूंगा वीडियो को, आप उसको देख सकते हैं, या ऊपर आई बटन पे क्लिक करके भी आप उस वीडियो को देख सकते हैं। लेकिन अब प्रॉब्लम यहाँ पे जो हमने बात की Azoospermia, वो यहाँ पर क्यों देखने को मिल रही है? हमारे टेस्टिकल्स के साथ ही एक हमारी vein जा रही होती है, यानी एक नस जा रही होती है जिसको हम बोलते हैं स्पर्मेटिको vein, यानी हमारे एक ऐसी vein, एक ऐसी नस जिससे sperm बाहर आता है। Azoospermia की जो समस्या का कारण है वो यहाँ पर क्या है, इसको आप समझिए।
जब किसी को वैरीकोसील हो रहा है तो उसकी vein स्वेल हो रही है, फूल रही है। अब जो वो फूल रही है तो उसके आसपास की जो नसें होती हैं वो दबनी शुरू हो जाती हैं और वहीं से एक नस जारी होती है जिसको हम बोलते हैं स्पर्मेटिकोसील, यानी sperm की नस जिसमें से sperm बाहर आता है। तो वो नस जब दब जाती है प्रेशर के कारण तो sperm बाहर नहीं आ पाता, जिसकी वजह से Azoospermia की समस्या देखने को अक्सर लोगों को मिल जाती है। क्योंकि जब पेशेंट हमारे यानी भारत होम्योपैथी के डॉक्टर से अपनी समस्या शेयर करते हैं या हमारे यहाँ पे ट्रीटमेंट लेने के लिए आते हैं, तो उनमें से कुछ पेशेंट्स के साथ इन समस्याओं का हम देखते हैं कि वो सामना कर रहे हैं, जिसके लिए उनको प्रॉपर ट्रीटमेंट दिए जाते हैं। अगर आपको भी इससे जुड़ी कोई समस्या है, शक है, डाउट है, या आपके पास अपनी रिपोर्ट्स हैं जिससे आप कह सकते हैं हमको ये प्रॉब्लम है लेकिन उसका सही ट्रीटमेंट नहीं मिल रहा, तो मैं यहाँ पे आपको बता दूं, आप नीचे दिए गए नंबर पर क्लिक करके भारत होम्योपैथी के डॉक्टर से फ्री ऑफ कॉस्ट कंसल्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, अपनी समस्या का समाधान जान सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों के मन में एक वहम आता है कि होम्योपैथिक से क्या ये ठीक हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि होम्योपैथिक मेडिसिन के जो फायदे हैं वो आप सब जानते हैं कि कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता। दूसरी चीज़, इसकी जो मेडिसिन है उसका एब्जॉर्प्शन बहुत जल्दी होता है और उसके रिजल्ट बिल्कुल समस्या की जड़ पर काम करते हैं। आप, ये मैं नहीं कह रहा, आप इसे खुद गूगल कीजिए या जो लोग होम्योपैथिक मेडिसिन का सेवन करते हैं आप उनसे जान सकते हैं। अब ऐसा हो क्यों रहा है? क्योंकि जितनी भी होम्योपैथिक मेडिसिन होती हैं वो होती कैसी हैं? अल्कोहल बेस्ड, यानी उसकी एब्जॉर्प्शन बहुत ही जल्दी, बहुत ही फास्ट होती है। अब इसमें एक पेशेंट अगर देखे दवाई कंज्यूम कैसे करता है, शुगर बॉल्स होती हैं जो वो दवाई खाता नहीं है, पानी के साथ सटकता नहीं है, बल्कि मुंह में रखते ही वो दवाई घुल जाती है, आपकी लार के साथ एब्जॉर्ब होके आपके ब्लड में मिक्स होके अपना काम करना शुरू कर देती है। इसीलिए इसके रिजल्ट्स बहुत ही जल्दी देखने को मिलते हैं। लेकिन जब लोग कहते हैं कि होम्योपैथिक मेडिसिन अच्छी है, इसके रिजल्ट बहुत देर में आते हैं, वो इसलिए कहते हैं क्योंकि वो अपनी बड़ी समस्या की दवा ले रहे हैं। यहाँ पे आप खुद समझिए, बुखार है, आपको कई साल धीरे धीरे होता रहता है, फिर जाके होता है या एकदम से होता है? एकदम से होता है। आप बुखार में कभी होम्योपैथिक दवाई लीजिए, अगर उसका रिजल्ट आपको इंस्टेंट मिलता है, आपका बुखार उतरता है, तो प्रूफ है, आप खुद समझ जाएंगे कि उसका जो एक्शन है वो जल्दी होता है। लेकिन अगर आप किसी ऐसी समस्या का समाधान चाह रहे हैं जिस समस्या को बनने में पाँच से आठ से दस साल लगे हैं आपके शरीर में, तो क्या वो दो चार छः दिन या महीने में खत्म हो जाएगी? आप खुद सोचिए। इसीलिए किसी और की ना सुनते हुए खुद से समझिए अपने इलाज के बारे में, जिसको लेके आप अपने आप को ना केवल स्वस्थ बना सकते हैं बल्कि अपनी समस्या पर भी बड़े आसानी से काबू पा सकते हैं। तो मैं आशा करता हूं इस पूरी वीडियो में आपको अच्छे से समझ आया होगा कि वैरीकोसील की समस्या में एक कोई भी पेशेंट इजीली अपनी सेक्स लाइफ एंजॉय कर सकता है और साथ ही अगर उसे कुछ समस्या देखने को मिलती है Azoospermia की, ओलिगोस्पर्मिया की, तो उसमें चांसेस हो सकते हैं कि वो वैरीकोसील की vein के फुलावट के कारण देखने को मिले। तो इसका ट्रीटमेंट बहुत इजी है, आपको कोई एलोपैथिक या किसी तरीके की surgery की जाने की ज़रूरत नहीं है। तो I hope आपको सभी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ आई होंगी। इसी के साथ अब मैं आप सबसे चलने की इजाज़त चाहूँगा, मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।